हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को, आप लोगों के जो कमेंट आए थे, जो आपके सवाल थे, उनका मैं आज आप लोगों को आंसर करने वाला हूँ। लेकिन आज मैं आप लोगों को कुछ डिफरेंट तरीके से आंसर करके बताऊँगा, जैसे कि खासकर आ, कुछ कुछ ऐसे टेक्निकल बातें रहते हैं जो कि वीडियो में आपको क्लियर नहीं कर पाता हूँ। तो आज मैं आप लोगों को डेमो करके दिखाऊँगा, जैसे नॉन एबीएस से एबीएस में अगर आप शिफ्ट होते हैं तो आप जब भी ब्रेक अप्लाई करेंगे आपको एक साउंड आता है। और जैसा कि मेरे पास एक कमेंट भी है, मैं आप लोगों को अभी क्यू एन ए में बताऊंगा भी कि उनको एक प्रॉब्लम फेस करने को मिल रहा है, तो वही सब के बारे में आज अपन बात करने वाले हैं। जो साउंड मैं आपको सुनाऊंगा आज, अगर इसी टाइप का आपके गाड़ी में साउंड आ रहा है तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपका एबीएस, आपके ब्रेकिंग सिस्टम एकदम परफेक्ट है। लेकिन इसके अलावा कोई और साउंड आ रहा है तो फिर आपको सोचने वाली बात है और सर्विस स्टेशन लेके जाने वाली बात है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन नहीं है ये, मतलब आ, तुम्हारा नाम मॉरिस क्यों है पूछ रहे हैं। अब मेरा नाम मॉरिस है तो मॉरिस है भाई, अब इसमें क्यों है वाला वर्ड तो कोई समझ नहीं आ रहा है, तो ये आप खुद ही सोचिए कि मेरा नाम मॉरिस क्यों है। अब जो है सो है। आ, मुझे इको स्पोर्ट थंडर लेनी है, बट मैं कंफ्यूज हूँ पेट्रोल लूँ या डीजल लूँ। My daily travel is twenty to twenty five kilometre, जिसमें शाम के वक्त ट्रैफिक जैम भी मिलेगा। वीकेंड में around two thousand two hundred kilometre drive करना है। आ, तो प्लीज़ सजेस्ट करिए पेट्रोल लूँ या डीजल लूँ। तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर, अगर आपकी रनिंग जैसा कि बता रहे हैं कि वीकेंड में आप टू हंड्रेड किलोमीटर गाड़ी को ड्राइव कर लेंगे, मतलब कि अगर मंथ की बात करें तो अराउंड एट हंड्रेड किलोमीटर आप ड्राइव कर लेंगे। और जैसे कि ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव किलोमीटर आपकी डेली की ट्रैवल रहेगी, डेली की रनिंग रहेगी, तो उस हिसाब से पेट्रोल में जाना कोई लॉजिक नहीं बनता। यहाँ पर आप सीधा सीधा डीजल वेरिएंट ले लीजिए, कोई कन्फ्यूज़न ही नहीं है, क्योंकि पेट्रोल वेरिएंट में आपको डेली में माइलेज बहुत ज़्यादा कम मिलने वाला है और शाम के वक्त जैसे कि ट्रैफिक जैम भी रहेगा बोल रहे हैं, तो उस हिसाब से आपको डीजल वेरिएंट लेना चाहिए, उसका माइलेज आपको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। पेट्रोल में बिल्कुल मत जाइएगा यहाँ पर, क्योंकि पेट्रोल का माइलेज आपको हाईवे में जैसे वीकेंड में आप जा रहे हैं तब तो ठीक है, आ, लेकिन आप वहाँ पर डेली ड्राइविंग करने वाले twenty two twenty five kilometre और ट्रैफिक जैम भी रहेगा, तो उस हिसाब से आपको पेट्रोल वेरिएंट को छोड़ देना चाहिए, डीजल वेरिएंट में जाना चाहिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर चलते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि यहाँ पर है कि भाई मेरी हुंडई में कभी-कभी ब्रेक लगाने के वक्त ब्रेक छोड़ते समय टक टक की आवाज़ आती है, तो ये किस चीज़ का आवाज़ है ये पूछ रहे हैं और ऐसा क्यों होता है। तो देखिए मेरे को तो आप एग्जैक्ट क्या बोल रहे हैं मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। जो आवाज़ आता है मैं आपको एक डेमो करके दिखाऊँगा अभी। अगर ऐसा कुछ आपके गाड़ी में आवाज़ आ रहा है तो कहीं ना कहीं ये एबीएस का है और एबीएस आपकी गाड़ी में परफेक्ट है। लेकिन मैं जैसा कि आपको जो साउंड सुना रहा हूँ इसके अलावा कोई और साउंड है तो फिर आपको सर्विस सेंटर जाने की ज़रूरत है और कोई प्रॉब्लम हो सकता है आपके गाड़ी में। और इस जैसा कि मैं अभी आपको साउंड सुनाऊँगा लास्ट में डेमो करके, अगर ऐसा कुछ साउंड आ रहा है तो फिर ये आपके गाड़ी का एबीएस एकदम परफेक्ट वर्क कर रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। आ, भाई मैंने आपकी पिछले वीडियो में रिक्वेस्ट की थी कि स्पेयर व्हील खोलने के लिए क्या करें, ऐसा कमेंट किया था, आपने बोला था वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आप अभी तक वीडियो नहीं बनाए। मैं आपसे सॉरी बोलता हूं कि मैं वीडियो नहीं बना पाया था। मैं मेरे को अच्छे से याद है, मैं आपको प्रॉमिस किया था कि इस टॉपिक में आपको मैं वीडियो ज़रूर दूंगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को छोटा सा डेमो करके बता देता हूँ कि स्पेयर व्हील कैसे खोला जाता है और एक टायर चेंज करने का मैं परफेक्ट तरीका आपको बताता हूँ, लेकिन वीडियो के एंड में आपको बता का रिप्लाई कर देता हूँ। उसके बाद फिर मैं एंड में आपको जैसे कि ब्रेक के बारे में भी बताऊंगा और साथ में स्पेयर व्हील के बारे में भी पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। भाई मेरे इको स्पोर्ट में रिवर्स पार्किंग सेंसर काम नहीं कर रहा है, प्लीज़ बताइए क्या हो सकता है। तो देखिए नई गाड़ी आपकी इको स्पोर्ट है अगर, तो अगर आपके गाड़ी में कोई वायरिंग वगैरह का दिक्कत नहीं है तो फिर वो आपके एमआईडी में जो गाड़ी में है उससे प्रॉब्लम होगा। वो प्रॉब्लम नहीं, वो सेटिंग है। गाड़ी स्टार्ट कर लीजिए और जैसे ही आप रिवर्स गियर इंगेज करेंगे, अभी ड्राइवर डोर ओपन है इसलिए वो आपको साउंड, जैसे ही आप देखिए रिवर्स गियर यहाँ पर लगाते हैं, रिवर्स गियर आप जैसे ही लगा देंगे, यहाँ पर आपको देखिए पार्किंग सेंसर ऑन ऑफ का ऑप्शन आपको आ जाएगा। आपके हाथ से गलती से यहाँ पर, एक मिनट में आपको दिखा रहा हूँ, ये गलती से आपसे नीचे हो गया होगा, ऑफ में चला गया होगा और फिर ये हुआ होगा ऐसे करके ये ऑफ हो गया होगा। अब इसका पार्किंग सेंसर आपका काम नहीं करेगा, चाहे आप जैसे रिवर्स गियर लगाते भी हैं तो यहाँ पर आपको आ, वीडियो में आपको कैमरा का दिखेगा ज़रूर, लेकिन पार्किंग सेंसर यहाँ पर ऑफ हो गया है। तो सिंपली आप इसको करिएगा क्या, जैसे रिवर्स गियर लगा भी रहे होंगे तो आपको पार्किंग सेंसर का कोई ऑप्शन यहाँ पर नहीं आ रहा होगा, तो आप क्या करिएगा, यहाँ पर न्यूट्रल में ही छोड़ दीजिएगा, मेन्यू में जाइएगा, इस जैसे कि आपको नीचे में दिखता होगा, इसमें जाके ओपन करिएगा, एक्टिवेट कर दीजिएगा, राइट क्लिक हो जाएगा यहाँ पर, ये मतलब कि आपके गाड़ी का पार्किंग सेंसर फिर से एक्टिवेट हो गया। तो ये आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। ऐसा जैसे ही आप ऑन करेंगे अब आपका पार्किंग सेंसर यहाँ पर एक्टिवेट हो गया है। और जैसे कि मैं नेक्स्ट आपको एबीएस का साउंड के बारे में बताने वाला था, जो कि डिमांड था कि एक साउंड आता है तो वो क्या चीज़ का है। तो चलिए आप या आ, रोड में अपन ट्राई करते हैं। क्लियर साउंड अगर नहीं आ पाएगा तो थोड़ा ईयरफोन लगा के आप कोशिश करिएगा सुनने का, लेकिन मैं आपको जो साउंड सुना रहा हूँ ऐसा कुछ आपको साउंड आता है तो बिल्कुल ये एबीएस का ही है।
तो देखिए यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा ख़राब रोड में आ चुके हैं। मेरे को यहाँ पर इसलिए आना पड़ा, अगर अपन मेन रोड में ABS को मैं आप लोगों को डेमो करके बताता तो प्रॉपर नहीं हो पाता, इसलिए मेरे को थोड़ा सा डल टाइप के रोड में आना पड़ा जिसमें थोड़ा सा बालू वगैरह है, जिससे कि अब जब मैं ABS मतलब जोर से ब्रेक ब्रेक अप्लाई करूँगा तो यहाँ पर टायर स्किट होने का चांसेस रहेंगे और जो साउंड मैं आप लोगों को सुनाना चाह रहा हूँ वो अपन सुन पाएंगे। तो आप ध्यान से अब सुनिएगा, ईयरफोन लगा लीजिएगा या फिर नहीं आ रहा है क्लियर तो चलिए मैं आप लोगों को साउंड सुना रहा हूँ। एक बार और आप ध्यान से सुनिएगा, मैं ब्रेक अप्लाई करूंगा तो देखिएगा, ध्यान से सुनिए। तो अगर आपको ये साउंड सुनाई दिया होगा तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा ये ABS का साउंड है। अगर इसी टाइप का आपको साउंड आता है और जो आपका ब्रेक पैडल है उसमें आपको वाइब्रेशन फील होती है तो ये ABS का, इसमें चिंता की कोई भी बात नहीं है। अगर इस टाइप का साउंड नहीं आ रहा है या कुछ और है तो फिर आप सर्विस सेंटर लेके जाइए। अगर ऐसा ही साउंड बस आता है तो आपको सर्विस सेंटर लेके जाने का कोई लॉजिक नहीं बनता है। आपकी गाड़ी एकदम परफेक्ट कंडीशन में है, कोई भी ब्रेक में प्रॉब्लम नहीं है। सर का डिमांड था स्पेशल वीडियो, तो मैं चलिए आपका भी डिमांड को पूरा करता हूँ यहाँ पर कि स्पेयर व्हील, हालांकि आप लोगों को बहुत सारे लोगों को मालूम होगा, लेकिन जिनको नहीं मालूम है उनके लिए है खासकर। सबसे पहले अपन टूल किट में जाते हैं तो अपने को क्या क्या एसेसरीज मिलता है ये देखने वाली बात होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जैक है, ये आपका आ, आपका टूल पाना है जिससे आपके गाड़ी का व्हील नट खुलेगा। तो सबसे पहला मैं आपको सिंपली बता रहा हूँ, ये जो स्पेशल टूल्स है आपको देखिए, ये एक स्पेशल की है कहना चाहिए, जो कि आपके गाड़ी का यहाँ पर आपको देख सकते हैं लॉक टाइप का है, इसमें जैसा कि ये बना हुआ है। अगर ये की आपके पास नहीं है तो आप स्पेयर व्हील को नीचे नहीं कर सकते, जिससे चोरी वगैरह का आ, खतरा नहीं रहेगा। इसको सिंपली यहाँ पर आपको लगाना है और आपका जो व्हील नट है उससे ये ओपन हो जाएगा और फिर ये दो नट को जैसे ही आप ओपन करेंगे आपका स्टेपनी कार का बाहर आ जाएगा। अगर इसमें कवर लगा हुआ है, अगर आपका गाड़ी में स्पेयर व्हील में कवर है तो यहाँ पर आपको नीचे साइड नंबर प्लेट के जस्ट ऊपर में आप देखिएगा एक आपको लॉक टाइप का दिखेगा, और लॉक को जैसे ही रिमूव करेंगे कवर आपका बाहर आ जाएगा। उसके बाद फिर ये प्रोसेस आप कर सकते हैं। और जैक आपको कहाँ लगाना है मैं आपको एग्जैक्ट प्लेस बता रहा हूँ। देखिए ये आपका एरो बने रहता है लेफ्ट लेफ्ट साइड के जिस भी टायर में वहाँ पर आपका एरो बने रहता है, आपको वहीं पर लगाना है, कहीं और नहीं लगाना है। जैसे कि फ्रंट में यहाँ पर बना हुआ है और आपको प्लेस मैं दिखा दूँ, जैसा कि देख सकते हैं ये प्लेस बने रहता है, यहाँ पर ही आपको जैक लगाना है, कहीं पर भी आपको जैक नहीं लगाना है। सपोज कि इसमें आप लगा दिए या फिर ये फाइबर में कहीं पर लगा दीजिए, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि इसमें आपको सेफ, सेफ्टी का पूरा ध्यान रखना है। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हुआ, जैक अगर गिर गया या कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। खोलने के टाइम आप जैसा भी खोलना चाहें इसको ओपन कर सकते हैं। सपोज कि एक राउंड ऐसे एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज जैसा भी आपकी मर्जी है आप इसको ओपन कर सकते हैं। लेकिन जब आप स्पेयर व्हील टायर चेंज करके जब इसको टाइट कर रहे हैं तब आपको एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज टाइट इसको नहीं करना है। आपको देखना है कि ये नट को आप टाइट किए तो जस्ट इसके सामने वाला नट को आपको टाइट करना है। इससे होगा क्या है, प्रॉपर व्हील टाइट हो पाएगा। इसके बाद ये दोनों को नट को टाइट नहीं करना, ये नट टाइट हुआ उसके जस्ट सामने का नट को टाइट करना है, उसके बाद फिर ये नट को, फिर ये नट को। इसमें होगा क्या, एकदम सही टाइट होगा और फुल टाइट आपको लास्ट में करना है।
I hope friend आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, साथ में चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी टाइप का मोर इंटरेस्टिंग कंटेंट आपको इस चैनल में देखने को मिलते रहेगा। और अगर आपको वीडियो कहीं पर भी काम का लगा होगा तो लाइक करने में देर मत करिएगा, साथ में चैनल सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, क्योंकि इसी टाइप का कंटेंट आपको इस चैनल में आगे भी देखने को मिलते रहेगा। तो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और Moris Creation चैनल में विजिट करते रहिए, वीडियो वॉच करते रहिए। धन्यवाद।